अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my channel Faiza Waseem. और आज की इस वीडियो का टॉपिक है हमारा calculate the overall reliability of the system. आज की इस वीडियो में हम कैलकुलेट करने वाले हैं अपने सिस्टम की reliability. बेसिकली यहाँ पर हमारे पास एक प्रॉब्लम है, let's read it out. Consider a mixed mode system. ये हमारे पास मिक्स्ड मोड सिस्टम अवेलेबल है, ठीक है। Comprises of serial and parallel components. यहाँ पर कुछ कंपोनेंट्स हमारे पास सीरियली कनेक्टेड है, मींस ये जो बिल्कुल सीरियल में अगर कनेक्टेड है तो हम उसको सीरियली कह रहे हैं, और कुछ कंपोनेंट्स हमारे पास पैरेलली कनेक्टेड हैं, जैसे कि ये वाले कंपोनेंट्स, ठीक है। As shown in a figure, ये हमारे पास फिगर अवेलेबल है। तो calculate the overall reliability of the system. इस पूरे सिस्टम की हमें ओवरऑल reliability कैलकुलेट करनी है। कैसे करेंगे आज की इस वीडियो में कंप्लीट डिटेल देख लेते हैं। लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक चीज़ यहाँ पे क्लियर कर दूँ कि अगर हमारे पास सिस्टम सीरियली कनेक्ट होता है लाइक इस तरह से, तो उसकी जब हम reliability कैलकुलेट करते हैं तो कैसे करते हैं, हर कंपोनेंट की जो वैल्यू होती है उनको मल्टीप्लाई कर देते हैं एक दूसरे के साथ, ठीक है। लेकिन अगर हमारे पास हमारा जो सिस्टम है वो पैरेलली कनेक्टेड है बिल्कुल इस तरह से, तो उसकी हम reliability कैसे कैलकुलेट करते हैं, उसका फॉर्मूला होता है हमारे पास R is equals to 1 minus F of T। F of T क्या है यहाँ पर हमारे पास वैल्यू, ठीक है। F of T is equals to 1 minus R of T, ये हमारे पास फॉर्मूला है। Let's say for example ये दो कंपोनेंट्स हैं हमारे पास और ये हमारे पास पैरेलली कनेक्टेड है, तो इनकी reliability हम कैसे मालूम करेंगे, 1 माइनस 1 माइनस फर्स्ट वाले की वैल्यू मल्टीप्लाई कर देंगे इन दोनों को 1 माइनस सेकंड कंपोनेंट की वैल्यू। तो इस तरह से हम अपनी reliability कैलकुलेट करते हैं। कब, जब हमारे कंपोनेंट्स जो वो पैरेलली कनेक्टेड हो। लेकिन सीरियल में हम कैसे करते हैं, उनको सिंपली मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो चलिए वापस से चलते हैं अपने प्रॉब्लम की तरफ। जैसे कि यहाँ पर आप लोग चेक कर सकते हो हमारे पास कुछ कंपोनेंट्स पैरेलल कनेक्टेड है, लाइक ये दोनों, ये तीनों, ठीक है। लेकिन कुछ कंपोनेंट्स हमारे पास सीरियली कनेक्टेड है, जैसे कि ये, ये, ये और ये दोनों हमारे पास सीरियली कनेक्टेड है। इस तरह से अब हम लोग कैसे इसकी पूरी कंप्लीट सिस्टम की ओवरऑल reliability कैलकुलेट करेंगे, let's start. देखो सबसे पहले हम लोग कंसीडर करते हैं इस वाले कंपोनेंट को, सॉरी ओके, इस वाले कंपोनेंट को हम कंसीडर कर रहे हैं और इसको हमने नाम दे दिया ए का, ठीक है। ए हमारे पास जो वो पैरेलली कनेक्टेड है, तो हमने फॉर्मूला देखा था 1 माइनस एफ ऑफ टी। तो कैसे कैलकुलेट करेंगे, 1 माइनस फर्स्ट वाले की वैल्यू, ठीक है, और उसको मल्टीप्लाई कर देंगे 1 माइनस सेकंड वाले की वैल्यू। तो इन दोनों को पहले हमने कैलकुलेट किया 1 माइनस 0.9 और इन दोनों को माइनस किया 1 माइनस 0.8, जो भी वैल्यू आएगी उन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और उस वैल्यू को हम 1 में से माइनस कर देंगे, तो हमारे पास ए की वैल्यू आ गई 0.98। अब हम कंसिडर कर रहे हैं सेकंड कंपोनेंट को, जो कि हमारे पास ये तीनों, अब ये तीनों भी हमारे पास जो है वो पैरेलल ही कनेक्टेड है, तो इनको हमने नाम दे दिया बी का। इन तीन कंपोनेंट्स को हम नाम दे रहे हैं बी का। अच्छा, मेरा पेन ठीक से नहीं चल रहा, कोई मसला नहीं है। तो देखो अब इसमें भी हम सिंपल यही वाला फॉर्मूला लगाने वाले हैं। कैसे, 1 माइनस 1 माइनस 0.95 फर्स्ट कंपोनेंट की वैल्यू थी, multiply by 1 minus 0.9 multiply by 1 minus 0.9। तीनों कंपोनेंट्स पैरेलली कनेक्टेड थे, इन तीनों को मल्टीप्लाई, इन तीनों को पहले कैलकुलेट किया, ठीक है, उनकी माइनस की वैल्यूज़, then उन तीनों को आपस में मल्टीप्लाई किया और 1 में से माइनस कर दिया, तो बी की वैल्यू आ गई हमारे पास 0.9995। ये दो कंपोनेंट सॉल्व हो गए। अब हम सी को कंसिडर कर रहे हैं, कौन सा वाला सी है हमारे पास, इसको हमने सी कंसिडर कर दिया, ठीक है। ये हमारे पास है सी, सी हमारे पास जो है वो सीरियली कनेक्टेड है, तो सिंपल नहीं, सॉरी, इसको हमने सी कंसिडर नहीं किया, इसको हमने डी कंसिडर किया, सॉरी मिस्टेक हो गई मुझसे। यहाँ पर हम लोग सी किसको कंसिडर कर रहे हैं, इसको यहाँ से लेकर और ये वाला कंपोनेंट जितना भी है ये हमारे पास है सी। पेन ठीक से चल नहीं रहा है, I hope समझ में आ रहा होगा। इसमें देखो सीरियली कनेक्टेड है, मतलब बिल्कुल लाइन से है, तो 0.9 मल्टीप्लाई बाय ए की वैल्यू, ए की वैल्यू क्या थी 0.98, तो 0.9 मल्टीप्लाई बाय ए की वैल्यू मल्टीप्लाई बाय बी की वैल्यू मल्टीप्लाई बाय 0.95। तो ए की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास 0.98 यहाँ पे पुट करी, और बी की वैल्यू क्या आई थी हमारे पास 0.9995 यहाँ पर पुट करी, और मल्टीप्लाई बाय ये इन चारों को आपस में मल्टीप्लाई कर दिया, आंसर आ गया 0.837। ये आ गई हमारे पास सी की वैल्यू, ठीक है। अब हम ले रहे हैं डी, डी जिसको मैं सी कह रही थी, अभी हमारे पास डी है, ठीक है। ये दोनों आपस में सीरियली कनेक्टेड है, तो इन दोनों को हमने सिंपल मल्टीप्लाई कर दिया और ये आंसर आ गया हमारे पास 0.85। अब सबकी इंडिविजुअली तो कैलकुलेट कर दी, लेकिन अब पूरे सिस्टम की कैलकुलेट करनी है, तो ये पूरा सिस्टम जो है वो हमारे पास, इसको हम कंसिडर कर रहे हैं ई, ठीक है। तो ई कैसे कैलकुलेट किया है हमने, 1 माइनस 1 माइनस सी, सी क्या था हमारे पास, ये पूरा सिस्टम, देखो सी हमने लिया था ये वाला पूरा हिस्सा, सॉरी ये वाला पूरा सेक्शन, ठीक है, ये था हमारे पास सी और ये था हमारे पास डी। तो सी और डी आपस में पैरेलली कनेक्टेड हो गए, तो वही वाला फॉर्मूला लगाएंगे, 1 माइनस 1 माइनस सी की value multiply by 1 minus D की वैल्यू। एक दफ़ा फिर से बता रही हूँ सी और डी कैसे लिया है। देखो ये हमारे पास है डी, ये दोनों कंपोनेंट्स डी है, और हमने सी की वैल्यू कैलकुलेट की थी ये वाले पूरे कंपोनेंट की, ठीक है, ये जो बाकी सारे हैं। तो कैसे किया कि सी की वैल्यू और डी की वैल्यू, तो 1 माइनस 1 minus C multiply by 1 minus D, तो सी की वैल्यू पुट करी, आंसर आया था हमारे पास 0.837, वो यहाँ पर पुट कर दिया, और डी की वैल्यू आंसर आया था 0.855, यहाँ पे पुट कर दिया। इन दोनों को माइनस किया, मल्टीप्लाई किया आपस में, और 1 में से माइनस कर दिया, आंसर आ गया 0.97। So the overall system reliability is 0.97, 0.97। So इस तरह से हम अपने कंप्लीट सिस्टम की ओवरऑल reliability को कैलकुलेट करते हैं। I hope मैंने आप लोगों को जो है वो क्लियर करने की कोशिश की है।
I hope this problem is clear to all of you. इस प्रॉब्लम से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो या कुछ भी समझ में नहीं आया हो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। वीडियो कैसी लगी प्लीज़ अपना फीडबैक कमेंट बॉक्स में देना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत अच्छे टॉपिक के साथ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा और मुझे दुआओं में बहुत ज़्यादा याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।